नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में बिहार की तर्ज पर होगी पचास हजार शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर विभागीय स्तर पर जल्द निर्णय लिया जाएगा। इसके लिए बिहार, पश्चिम बंगाल व दिल्ली के शिक्षक नियुक्ति नियमावली की जानकारी जुटाई गई है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इन राज्यों की नियुक्ति प्रक्रिया की जानकारी मांगी थी। उन्होंने विभागीय अधिकारियों से इस संबंध में विचार विमर्श भी किया है। संकेत है कि Jharkhand सरकार बिहार की नियमावली को ही यहाँ भी नियुक्ति का आधार बनाएगी। इस माह के अंत तक इस संबंध में निर्णय ले लिया जाएगा। इसके बाद Jharkhand में भी बिहार के आधार पर पंचायत स्तर पर पचास हजार पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो जाएगा। इसके लिए आरक्षण रोस्टर क्लियर किया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि Jharkhand के युवाओं के हित को ध्यान में रख कर ही नियुक्ति नियमावली होगी। धनबाद में फिर धंसी जमीन, हादसे के वक्त मौजूद थे 10 से 12 मजदूर। Jharkhand के धनबाद में फिर से भूधंसन की घटना हुई है। मिली जानकारी के मुताबिक धनबाद के ईसीएल मुगमा एरिया अंतर्गत कापासारा आउटसोर्सिंग में भूधंसन की घटना हुई है। बताया जाता है कि 100 मीटर लंबे और 30 मीटर चौड़े इलाके में धरती खिसक गई है। अनुमान व्यक्त किया जा रहा है कि भूधंसन तकरीबन 10 मीटर गहरा है। कहा जा रहा है कि हादसे के वक्त वहां 10 से 12 मौजूद थे जो अवैध उत्खनन के काम में लगे थे। हालांकि अभी तक किसी भी व्यक्ति के हताहत होने को लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है। बता दें कि एक सप्ताह पहले भी जिले में भूधंसन की घटना सामने आई थी, जिसमें एक महिला की मौत हो गई थी। फर्जी दस्तावेजों के जरिए नौकरी कर रहे शिक्षक पर होगी कार्रवाई। Jharkhand के पारा टीचर्स के प्रमाण पत्रों की जांच चल रही है। इसमें कई शिक्षकों के सर्टिफिकेट फर्जी पाए गए हैं। राज्य सरकार ने ऐसे पारा शिक्षकों पर प्राथमिकी दर्ज करते हुए कानूनी कार्रवाई के साथ साथ उनसे मानदेय वसूली का निर्णय लिया है। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों को कार्रवाई करते हुए इकतीस जनवरी तक रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। बता दें, राज्य में इकसठ हजार पारा शिक्षकों के सर्टिफिकेट जांच की प्रक्रिया चल रही है। इसकी तारीख कई बार बढ़ा दी गई है। अभी भी करीब आठ हजार से अधिक पारा शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जांच नहीं हो पाई है। माँ शारदा की पूजा की तैयारी जोरों पर। माँ शारदे की पूजा की तैयारी जोरों पर है। विद्या की देवी माँ शारदे से आशीर्वाद पाने की आकांक्षा रखने वाले विद्यार्थी वर्ग में खासा उत्साह है। इस बार बसंत पंचमी 26 जनवरी को है। इसे लेकर शहर और आसपास के क्षेत्रों में विशेष उमंग और उत्साह है। बाजार में चहल पहल शुरू हो गई है। छोटे छोटे बच्चे घर घर घूमकर चंदा इकट्ठा करने में लगे हुए हैं। चौक चौराहों पर युवा गाड़ियों को रोककर चंदा इकट्ठा कर रहे हैं। मूर्तिकार भी मां सरस्वती की प्रतिमा के रंग रोगन का काम शुरू कर चुके हैं। बता दें, दो वर्ष के बाद अब इस वर्ष बसंत पंचमी पर मूर्तिकारों की उम्मीदें काफ़ी बढ़ी है। उन्हें उम्मीद है कि कोविड काल के नुकसान की भरपाई इस बार जरूर होगी।
Jharkhand में बुजुर्गों के इलाज में मिल रही सुविधाओं का होगा आकलन। Jharkhand में वरिष्ठ जनों के इलाज में मिल रही सुविधाओं का आकलन किया जाएगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पर सभी जिलों के सिविल सर्जन और मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के प्रमुखों को पत्र लिखकर तीन दिनों के भीतर रिपोर्ट सौंपने को कहा है। इस रिपोर्ट में अस्पताल के अंदर साठ वर्ष से अधिक उम्र के नागरिकों की चिकित्सा की क्या व्यवस्था है, उसकी पूरी जानकारी दी जाएगी। इस संबंध में दिल्ली उच्च न्यायालय ने पूर्व में आदेश पारित कर नेशनल प्रोग्राम और हेल्थ केयर ऑफ एल्डरली योजना के तहत जीरियाट्रिक वार्ड और उनमें मिल रही सुविधाओं की विशेष निगरानी करने को कहा है। पहले से उच्च चिकित्सा संस्थानों में ही जीरियाट्रिक वार्ड की व्यवस्था थी, लेकिन अब आम लोगों की सुविधाओं के लिए सरकार ने सभी बड़े अस्पताल में यह पहल शुरू की है। जी ट्वेंटी को लेकर नगर निगम की तैयारी जोरों पर। दो और तीन मार्च को राजधानी Ranchi में जी ट्वेंटी की बैठक प्रस्तावित है। देश विदेश से आने वाले अतिथियों को शहर सुंदर लगे, इसको लेकर सड़क के किनारों के घरों को एक रंग में रंगने की तैयारी है। नगर निगम इस दिशा में काम कर रहा है। इसको लेकर शनिवार को उप नगर आयुक्त रजनीश कुमार ने सुपरवाइजर व जोनल सुपरवाइजर के साथ बैठक की। उप नगर आयुक्त ने कहा है कि यह हम सभी के लिए गर्व की बात है कि Ranchi शहर में भी जी ट्वेंटी समिट हो रहा है, इसलिए इस शहर में ऐसी व्यवस्था बहाल करनी होगी जिससे इस शहर के बारे में अतिथियों के मन में एक अलग छवि बैठे। Jharkhand के सरकारी भवनों में लगे चौदह सौ पैंसठ सोलर प्लेट। Jharkhand के चौदह सौ पैंसठ सरकारी भवनों में सोलर पावर प्लांट लगाए गए हैं। ये सभी कार्य पिछले पाँच वर्षों में हुए हैं। इन भवनों में सरकारी कार्यालय, स्कूल, अस्पताल, कोर्ट आदि शामिल हैं। जेरेडा द्वारा लगाए गए इन roof top solar power plant की कुल क्षमता अट्ठाईस हजार किलोवाट हुई है, यानी राज्य के सरकारी भवनों से 28 मेगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन हो रहा है। इन प्लांट के बनने में लागत 14 करोड़ रुपए से अधिक की है, जबकि इन सरकारी भवनों में लगाए गए सोलर पावर प्लांट में पचहत्तर प्लांट बंद भी हो चुके हैं। लोहरदगा में अपराधियों व नक्सलियों की दहशत। कुड्डू थाना क्षेत्र में पिछले तीन माह से अपराधी एवं नक्सलियों की दहशत है। ये सुरक्षा व्यवस्था को लगातार चुनौती दे रहे हैं। गोलीबारी की दो वारदातों में पुलिस को सफलता मिलना तो दूर, पुलिस को इस बात की जानकारी तक नहीं मिल पाई है कि घटना में अपराधी शामिल हैं या उग्रवादी। इसी बीच तीसरी वारदात को भी अंजाम दे दिया गया है। इससे ग्रामीण में आक्रोश है। बताया जाता है कि कुड्डू थाना क्षेत्र में गोलीबारी की पहली घटना चार नवंबर को हुई थी, जब सीएसपी संचालक अमर पासवान को तीन हथियारबंद अपराधियों ने लूट की वारदात में विफल होने के बाद गोली मार दी थी। अमर पासवान ने हिम्मत दिखाते हुए एक अपराधी को पटक दिया था और शोर मचाया। ग्रामीणों को अपनी तरफ आता देख दो अपराधी पैदल भाग निकले। अपराधियों को पकड़ने गई पुलिस पर अपराधियों ने फायरिंग भी की थी। इस घटना में निवर्तमान थाना प्रभारी अभिनव कुमार बाल बाल बचे थे।
मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा dumka में। पूर्व सांसद और आदिवासी सेंगेल अभियान के प्रमुख सालखन मुर्मू की ओर से शुरू किया गया मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा dumka पहुंच गया है। रविवार को dumka में सालखन मुर्मू ने कहा है कि मरांग बुरु की रक्षा आदिवासी अस्तित्व, पहचान और हिस्सेदारी की रक्षा है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand के गिरिडीह जिले में स्थित पारसनाथ पहाड़ आदिवासियों का ईश्वर हैं, मरांग बुरु हैं, इसे जैन धर्मावलंबियों ने हड़प लिया है। सालखन मुर्मू ने इस मुद्दे पर Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार को भी कटघरे में खड़ा किया है। उन्होंने कहा है कि जैन धर्म के लोगों ने हमारे ईश्वर को हड़प लिया है और Jharkhand की सरकार ने इसे जैनियों को सौंप दिया है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार ने पाँच जनवरी को भारत सरकार को एक चिट्ठी लिखकर जैन धर्म को मनाने वाले लोगों को पारसनाथ पहाड़ को सौंप दिया। इस सरकार ने आदिवासियों के पक्ष को पूरी तरह से दरकिनार कर दिया है। कोडरमा में बड़ा हादसा, ड्राइवर जिंदा जला। Jharkhand के कोडरमा से बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें दो वाहनों में टक्कर हो गई, जिसमें एक ड्राइवर जिंदा जल गया है। बताया जा रहा है कि कोडरमा घाटी में ट्रक और गैस टैंकर में टक्कर हो गई है। इसमें गैस टैंकर का ड्राइवर जिंदा जल गया है। गैस टैंकर की केबिन पूरी तरह जलकर राख हो गई। इस हादसे में तीन लोगों के घायल होने की सूचना है। कोडरमा घाटी में रविवार को भीषण हादसा हुआ है। ट्रक और गैस टैंकर में जोरदार टक्कर हो गई है। इसमें गैस टैंकर का ड्राइवर जिंदा जल गया है। जमशेदपुर में लकी ड्रा से रिजल्ट जारी। जमशेदपुर शहर के सीबीएसई, सीआईएससी बोर्ड के सभी स्कूलों में नौनिहालों के एंट्री पॉइंट में दाखिला के लिए हुई लॉटरी का शनिवार को रिजल्ट जारी हुआ है। अधिकतर स्कूलों ने ऑनलाइन तो कई स्कूलों ने ऑफलाइन, वहीं कुछ ने दोनों ही मोड में रिजल्ट जारी किया है। बता दें शहर के सत्तर प्राइवेट स्कूलों में करीब संतानवे सौ पचास सीटों पर एडमिशन की सूची जारी की गई है। रिजल्ट जारी होने के साथ ही एडमिशन लेने की तिथि भी निर्धारित कर दी गई है। तय तिथि में एडमिशन नहीं लेने वाले उम्मीदवारों के स्थान पर दूसरे को मौका दे दिया जाएगा। एडमिशन के लिए करीब एक लाख अभिभावकों ने अलग अलग स्कूलों में फॉर्म भरा था। नियोजन नियमावली 2022 को लेकर डीसी ने जारी की नोटिस। Jharkhand राज्य निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों के नियोजन नियमावली 2022 को लेकर जिला प्रशासन ने स्थानीय कंपनियों, संस्थानों, होटल, रेस्टोरेंट एसोसिएशन व क्लबों से तीन दिनों के अंदर प्रतिवेदन देकर यह बताने को कहा है कि उन्होंने अपने संस्थान में इसका कितना अनुपालन किया है। उपायुक्त ने निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों के नियोजन के अनुपालन को लेकर निजी क्षेत्र की कंपनियों, विभिन्न संस्थानों के चीफ, महाप्रबंधक, अध्यक्ष, प्रबंधन निदेशक, प्रबंधक सचिव को पत्र लिखकर प्रतिवेदन उपलब्ध कराने को कहा है। बता दें चीफ टाटा स्टील फाउंडेशन, प्रबंधन निदेशक टाटा मोटर्स जमशेदपुर, महाप्रबंधक टाटा स्टील यूटिलिटी एवं इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड जमशेदपुर, महाप्रबंधक जिला उद्योग केंद्र, अध्यक्ष सचिव Singhbhum chamber of commerce Jamshedpur, अध्यक्ष महासचिव जमशेदपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स प्रबंधन निदेशक को भी जारी किया गया है।
माओवादियों का Jharkhand बंद, नहीं खुले दुकानें। भाकपा माओवादी के रीजनल कमेटी के मेंबर कृष्णा हंसदा व महिला नक्सली रेणुका की गिरफ्तारी के विरोध में नक्सलियों द्वारा 22 जनवरी को बुलाए गए 24 घंटा के Jharkhand बंद का असर गिरिडीह में देखने को मिल रहा है। बता दें, लंबी दूरी के वाहन नहीं चले, वहीं बाजार की दुकानें भी नहीं खुली है, सन्नाटा पसरा हुआ है। नक्सली बंद को लेकर गिरिडीह में सुबह के वक्त बस स्टैंड से लंबी दूरी के वाहन नहीं चले हैं। देवरी प्रखंड क्षेत्र में भी नक्सली बंद का असर देखा जा रहा है। बंद का सर्वाधिक असर देवरी थाना क्षेत्र के चतरों में देखने को मिल रहा है। यहाँ पर बाजार की दुकानें सुबह से ही बंद हैं। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.